इसके दो तीन कारण हैं, इसको समझिए। ऐसे सिचुएशन को एक नाम से बोला जाता है, आईबीएस बोला जाता है, Irritable Bowel syndrome. लेकिन Irritable Bowel syndrome कहने से कोई ठीक हुआ नहीं आज तक। तो मैं आपको बताता हूँ इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। इसको ठीक करने के तीन पार्ट हैं, तीन पार्ट है। पहला, आपके इंटेस्टाइन में खास करके बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, कीटाणु होते हैं, जो कि पाचन का काम करते हैं। इसे गट माइक्रोबायोटा बोलते हैं। तो जब भी हम hybrid, processed, genetically modified, inorganic food लेते हैं तो ये माइक्रोबायोटा मरते हैं, खत्म होते हैं। और भी तेजी से कैसे खत्म होते हैं? जब भी आप कोई भी गोली खाते हो, ये माइक्रोबायोटा लाखों लाखों करोड़ों मर जाते हैं कीटाणु। तो गट माइक्रोबायोटा बिगड़ गया। सबसे पहली चीज तो इसको फिट करना, इसको सही करना। हमारे देश में परंपराओं में फर्मेंटेड फूड और इस तरीके की चीजें, ठंड आ गई हैं, काली गाजर की कंजी बनती है कई जगह पे, फर्मेंटेड होता है। चावल को फर्मेंट करके खाते हैं, उसमें पानी डाल देते हैं, नमक डाल देते हैं और एक रात दो रात छोड़ देते हैं। फर्मेंटेड फूड का सिस्टम था कि टाइम टाइम पे हम कुछ चीज़ों को फर्मेंट करके उसका इस्तेमाल करते थे। दही जैसे एक चीज़ है, इसका काफ़ी इस्तेमाल होता है। कोकोनट को फर्मेंट करके या उसका सिरका बना के उसको इस्तेमाल किया जाता है। इस तरीके की चीज़ें, अचार अपने आप में एक प्रोबायोटिक है, है ना। अचार हो गया, कई तरीके की चटनियों को कुछ समय तक रखा जाता है, है ना। पिकलिंग का प्रोसेस किसी भी तरीके का हो तो उसमें फर्मेंटेशन का फैक्टर होता ही होता। पुराने अचार सबसे ज्यादा वैल्यू किए जाते थे, है ना। लोग बहुत सालों साल पुराने अचार रखते थे, उसमें प्रोबायोटिक कंटेंट बहुत हाई होता। तो प्रोबायोटिक का इस्तेमाल नेचुरल की तरफ में जाना, देखिए कोई भी चीज दोनों का बैलेंस बनाना पड़ता है। पैकेज फूड, पैक, पैकेट वाले फूड अपने लाइफ से निकाल दीजिए। जो भी खाना है वो बना के फ्रेश खाना है, उसको शाम के लिए भी नहीं रखना, है ना। क्यों आपके साथ में बहुत जानवर भी रहते हैं आसपास में, कीटाणु भी होते हैं, सबको खाना दो ना। जो बच गया खुद ही खाना, ये तो ग्रीड है ना।
तो इतना भी ग्रीडी नहीं होना चाहिए। भोजन कभी भी बर्बाद नहीं होता, है ना। आपको लगता है नहीं नहीं अनाज को बर्बाद नहीं करना चाहिए। अरे आपने देखे अनाज के कूड़े वाले पहाड़ देखे कहीं? प्लास्टिक के देखे होंगे, है ना। अनाज के पहाड़ तो आपने देखे ही नहीं, क्योंकि इसको कीटाणु खाएगा, कोई ना कोई तो खा ही जाएगा उसको। कभी भी अनाज वेस्ट नहीं होता। तो अपने ही शरीर में उसको डंप नहीं करना, ठीक है ना। अपने शरीर को डंपिंग ग्राउंड ना बनाएं, थोड़ा फ्रेश खाएं। और प्रोबायोटिक का थोड़ा इस्तेमाल होता है हमेशा। पूरा फर्मेंट करके खाओगे तो लेथार्जी आ जाएगा, तमस भर जाएगा शरीर में। इसीलिए फर्मेंटेड चीजों का, हल्के फर्मेंटेशन का या थोड़ा फर्मेंटेड चीज का, जो बहुत ज्यादा फर्मेंटेड है उसका इस्तेमाल होता है। वो चीज रखें तो आपको ये गट माइक्रोबायोटा और खास करके जमीन, देखिए आप भोजन कितना भी अच्छा कर लो आप हेल्दी नहीं होगे अगर जमीन, मिट्टी हेल्दी नहीं है तो। आप जिस इलाके में रह रहे हैं उसकी मिट्टी में अगर माइक्रोबायोटा ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कॉलोनी ठीक है, तो आपके शरीर में भी वो होगा, वरना नहीं होता। बार बार लाओगे खत्म हो जाएगा। ये बातें समझ में नहीं आती इतनी जल्दी, इसलिए मैं इस बारे में इतना ज्यादा नहीं बोल रहा। कम से कम खाने पीने में चेंज कर दीजिए। दूसरी बात, दूसरी चीज होती है आपके इंटेस्टाइन की ना लाइनिंग्स होते हैं, इंटेस्टाइन की लाइनिंग्स होते हैं। तो होता क्या है कि मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है, यानी भोजन ठीक से इस्तेमाल नहीं हो रहा, और ये लंबे समय तक होगा तो वो लाइनिंग ना पतली हो जाएंगी। एक प्रोटेक्टिव लाइनिंग होती है आपके इनसाइड ऑफ इंटेस्टाइन में, म्यूकस लेयर होता है। तो ये म्यूकस लेयर मेटाबॉलिज्म के वीक होने की वजह से कम हो जाता है, जिसकी वजह से सेंसिटिविटी होती है, इरिटेशन होता है। तो ये लेयर को कैसे स्टैब्लिश किया जाए? अगर भोजन पचने की एनर्जी, गर्मी लेके आ जाए शरीर में, तो स्लोली स्टेडिली ये लाइन जो है वो रिप्लेनिश हो जाएगा। ऐसे में शुरुआत में क्या कर सकते हैं, ऑयल, घी का इस्तेमाल ज्यादा करें। देसी घी, गाय का घी अपने भोजन में जितना इस्तेमाल करेंगे, ये लाइनिंग रिप्लेनिश करने में वो मदद भी करेगा, ऊपर से आपकी डाइजेस्टिव स्ट्रेंथ ये बढ़ाएगा, आपका ओजस बल बढ़ाएगा। तो घी अगर आपने अपने भोजन में बिल्कुल ही बंद कर दिया है तो आपको घी का इस्तेमाल दोबारा शुरू करना पड़ेगा। मेटाबॉलिज्म को यानी जठराग्नि को बढ़ाना, ये तो प्राइमरी है, इसके अलावा काम नहीं चलेगा, कुछ भी कर लो। जठराग्नि आपकी कुंभक से बढ़ेगी। तो दूसरा फैक्टर बता दिया, गट माइक्रोबायोटा पहला, दूसरा इंटेस्टाइनल लाइनिंग्स हो गई, तीसरा जो है detox process of your body.
शरीर में जमावट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो शरीर में कोई भी फ्लो, ब्लड का फ्लो, लिम्फ का फ्लो, हार्मोन का फ्लो, ये फ्लो ठीक से नहीं हो पाते हैं। तो शरीर में आपको टॉक्सिन लेवल को रिड्यूस करना पड़ेगा, यानी कॉन्स्टिपेशन नहीं होना चाहिए, यानी कि आपका रिलैक्सेशन फैक्टर अच्छा होना चाहिए, रिलैक्स करने की स्ट्रेंथ अच्छी होना होनी चाहिए, यानी एक्सहेलेशन की स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए आपके शरीर की। इस पे थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे और थोड़ा कुछ सपोर्टिव चीज ले लेंगे तो ये भी ठीक हो जाएगा। ये तीन चीजें जैसे ही ठीक होंगी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।